हेलो स्टूडेंट, आपका अपने Tutor Talk चैनल में स्वागत है। आज की वीडियो में हम बात कर रहे हैं derivation of equation of motion. Equation of motion की टोटल तीन इक्वेशन है। First v equal u plus a t, second equation इसकी है s equal u t plus half a t square, और थर्ड है v square equal u square plus two a s. इन तीनों इक्वेशन को यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन कहते हैं, क्योंकि ये इक्वेशन तभी एप्लीकेबल होती है, applicable on the motion of body with uniform acceleration. अगर जो बॉडी है जो मूव कर रही है उसकी वेलोसिटी में जो चेंज हो रहा है वह यूनिफॉर्मली रेट के साथ हो रहा है।
जैसे हम मान लेते हैं, हैं एक कार मूव कर रही है स्ट्रेट लाइन और उसकी जो वेलोसिटी में इंक्रीज हो रहा है वह by equal amount in equal interval of time, यानी कि जो इंक्रीज हो रहा है वह इक्वल अमाउंट में हो रहा है। जहाँ हम कह सकते हैं कि उसमें वेलोसिटी में जो चेंज है वह यूनिफॉर्म रेट के साथ हो रहा है और उसे हम यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन बोलते हैं।
इससे पहले वाली वीडियो में हमने फर्स्ट इक्वेशन और सेकंड इक्वेशन को ड्राइव किया था और इस वीडियो में हम Third Equation of Motion को ड्राइव करेंगे जो कि है v square equal u square plus two a s. और इसके लिए हम फर्स्ट इक्वेशन और सेकंड इक्वेशन की हेल्प लेंगे। इसके लिए आपको कुछ टर्म्स के बारे में पता होना चाहिए कि इनिशियल वेलोसिटी किसे कहा जाता है, जो स्टार्टिंग वाली वेलोसिटी होती है और उसे किससे रिप्रेजेंट करते हैं, यू से। फाइनल वेलोसिटी जो कि बाद वाली होती है उसे हम v से रिप्रेजेंट करते हैं। एक्सेलरेशन यानी कि चेंज इन वेलोसिटी को a से रिप्रेजेंट किया जाता है, टाइम को t से, और डिस्प्लेसमेंट को, विस्थापन को s से। सबसे पहले हम लिखेंगे from the second equation of motion, जो कि है s equal u t plus half a t square. From the second equation of motion को लिख लिया हमने, s equal u t plus half a t square, number one डाल दिया यहाँ पर। और from the first equation of motion जो कि है v equal u plus a t, ये सेकंड और ये फर्स्ट इक्वेशन, इन्हीं दोनों की हेल्प से हम थर्ड इक्वेशन को ड्राइव करेंगे। तो यहाँ से अगर हम t की वैल्यू निकालते हैं तो कैसे निकलेगी, पहले u को इधर सेंड करेंगे तो a t इक्वल टू क्या हो जाएगा, अगर u को इधर सेंड करें a t इक्वल टू हो जाएगा v माइनस u। तो यहाँ पर लिख सकते हैं a t equal v minus u। और यहाँ से t की वैल्यू निकालनी है तो t की वैल्यू आप लिख सकते हैं v minus u upon a। और ये जो t की वैल्यू है इसको इक्वेशन वन यानी कि सेकंड इक्वेशन ऑफ मोशन में फिल कर देंगे।
ये जो टी की वैल्यू है ये वाली, इसको हम फर्स्ट इक्वेशन में फिल करेंगे। तो कैसे लिखेंगे, इसे हम लिख सकते हैं पहले एस, ये वाला एस यहाँ उतारेंगे, फिर इक्वल का साइन है, उसके बाद यू, फिर यहाँ पर टी की जगह पर क्या फिल करेंगे, ये वाली वैल्यू, यानी कि v माइनस यू, और ये आ जाएगा नीचे अपॉन ए, यहाँ पर प्लस का साइन है, फिर वन बाय टू है, उसके बाद ए एक्सेलरेशन अ, फिर टी का स्क्वायर है, तो ये टी का स्क्वायर यहाँ पर कौन सी वैल्यू फिल करेंगे, इस ब्रै-, इसे ब्रैकेट डालकर यहाँ पर स्क्वायर डालेंगे, v minus u upon a square. तो नेक्स्ट स्टेप में हम लिखेंगे एस इक्वल, इस यू को इस ब्रैकेट के अंदर टू टाइम मल्टीप्लाई होगा, ये यू इस वी के साथ भी मल्टीप्लाई होगा, इस यू के साथ भी, तो क्या आ जाएगा यहाँ पर, इसका आ जाएगा u v minus u square, u को वी से किया यू वी, यू को यू से किया यू स्क्वायर, और अपॉन में, अपॉन में क्या है ए, यहाँ पर प्लस का साइन आ गया, वन अपॉन टू आ गया, ए आ गया। यहाँ पर फॉर्मूला थोड़ा बड़ा लगाना पड़ेगा हमें, क्योंकि ये ए माइनस बी की होल स्क्वायर का फार्मूला बनेगा, ए माइनस बी की होल स्क्वायर का। तो क्या करेंगे इसको, ए स्क्वायर यानी कि वी का स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर होता है, प्लस बी स्क्वायर मतलब प्लस यू का स्क्वायर, और माइनस टू ए भी होता है फार्मूले में, तो माइनस ये वी यू या कह लो यू वी हम यहाँ पर लिख लेंगे। और अपॉन वाले ए का भी स्क्वायर होना, कि होल ब्रैकेट का स्क्वायर है तो इसका भी होगा, तो ए स्क्वायर। और नेक्स्ट स्टेप में हम इसको लिखेंगे एस ये वाला इक्वल का नीचे इक्वल, और यहाँ पर क्या है U V minus u square upon a ये वाला, और उसके बाद प्लस का साइन है। अब यहाँ पर थोड़ी सी कैलकुलेशन आप देखें, ये जो ए है ये ए स्क्वायर, तो ये जो ए है कैंसिल हो जाएगा उसके स्क्वायर के साथ, क्योंकि नीचे टू टाइम ए है तो नीचे सिंगल टाइम ए रह जाएगा, और फिर ए और टू की मल्टीप्लाई होगी और नीचे क्या बचेगा टू ए, टू ए, और ऊपर क्या क्या बचा v square plus u square minus two u V. अब इन दोनों का इसके अपॉन जो है और इसके अपॉन जो है डिनोमिनेटर ए और टू ए का, अगर एलसीएम ले तो एलसीएम हमारा आएगा टू ए, तो यहाँ पर हम लिखेंगे टू ए। फिर आपको पता है ए से ए डिवाइड होगा, डिनोमिनेटर डिवाइड होता है और जो बचेगा ऊपर न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई होगा। तो यहाँ से टू बचता है, टू अगर ऊपर मल्टीप्लाई हो दोनों से तो क्या आएगा, टू यू वी, ये जो टू है, और माइनस टू यू स्क्वायर, फिर प्लस का साइन। क्लियर हो गया कैसे किया ये। यहाँ पर ये डिनोमिनेटर आपस में डिवाइड किए हैं तो टू बच रहा है, टू को ऊपर इन दोनों से मल्टीप्लाई करके, और यहाँ से डिनोमिनेटर डिवाइड करें तो two a two a cancel होकर वन आएगा, वन से ऊपर मल्टीप्लाई करके सेम नंबर आ जाएंगे, v square plus u square और माइनस टू यू वी। यहाँ पर ऐसे लिख लेते हैं। अब ये जो टू you we है पॉजिटिव है, इधर टू you we का साइन नेगेटिव है, तो ये आपस में कैंसिल हो गए। और ये जो minus two u v minus two u square है, ये प्लस यू स्क्वायर से माइनस हो जाएगा, ये माइनस टू यू स्क्वायर इसमें से लेस होकर क्या आएगा, माइनस यू स्क्वायर, और आगे क्या बचता है, वी स्क्वायर यहाँ बच गया, और अपॉन में क्या है, टू ए, तो ये यहाँ पर एस। अब टू ए और एस आपस में मल्टीप्लाई हो जाएंगे, तो यहाँ पर लिख, लिख लेते हैं हम टू ए एस, ये जो टू ए है इस एस से मल्टीप्लाई हो गया, यहाँ पर आ गया two a s equal to v square minus u square, और, और ये यू, यू स्क्वायर इधर आकर अगर प्लस करें, माइनस का इधर आकर प्लस हो जाएगा, तो क्या लिख सकते हैं इसको, v square equal u square plus two a s. अगर ये यू स्क्वायर इधर आता तो क्या हो जाएगा, u square plus two a s equal v square. तो ये हमारी Third Equation of Motion जो है वह डिराइव हो चुकी है।
और फर्स्ट और सेकंड इक्वेशन को कैसे डिराइव करना है उनका थंबनेल आपको यहाँ पर नज़र आ रहा होगा, उसे क्लिक कर कर आप इसे देख सकते हैं। Thanks for watching.